मीनू की जान मामा को क्यों तंग कर रही हो जल्दी से मामा के पास आओ आपको ब्रिकफास्ट करवाएं मामा मॉमल मनाहिल के पीछे भागती उसे आवाजें दे रही थी पर वो खिल खिलाती आगे भागती जा रही थी मीनू बिटा आ जाओ वरना मामा पिटा ही करेंगी मॉमल कब से उसे नाश्टे के लिए मना रही थी पर उस छोटी मैडम का शरारतों का प्लैन था इसलिए उसके हाथ ही नहीं आ रही थी मुझे नहीं थाना वो जवाब देती सीडियों की तरफ भागी रुको मनाहिल ऐसे मत भागो गिर जाओगी उसे फिकर मंदी से मना करती इसे पहले के वो अपनी बात पूरी करती मनाहिल की चीख पूरे घर में गुंजी मामा मनाहिल की चीख पर मॉमल भागती हुई सीडियों के पास आई जहां वो कुन से लटपत सीडियों के नीचे गिरी पड़ी थी सीखें सुनती अर्मिश भी अपने कमरे से निकल कर भागती हुई बाहर है इशा अफरीदी और फरीहा अफरीदी थोड़ी देर पहले ही मार्किट गई थी अरसम भी घर नहीं था और बासिम भी आफिस जा चुका था मिनू उठो मेरी बच्ची मिनू ममा की जान आंखें खोलो मॉमल मनाहिल को उठा कर गोद में डालती वहीं जमीन पर बैठ उसका चेहरा थप थपाने लगी रोती हुई अर्मिश के दमाग ने काम किया तो वो हिमत करके उठती तेजी से कमरे की तरफ भागी और जल्दी से बासिम का नंबर मिलाया बासिम को सूरते हाल से आगा करती वो वापस नीचे आई तो मॉमल यूही उसका चेहरा थप थप थपाती रोती चली जा रही थी आपी हमें से हॉस्पिटल लेकर जाना चाहिए देखें कितना खून बै रहा है अरमिश के आवास पर मॉमल ने चोंक कर गर्दन मोड़े उसे देखा वो भी उसके पास बैटकर रो रही थी अरमिश अरमिश देखो यह उट क्यों नहीं रही अरमिश इसे कहो उठे मुझे बहुत डर लग रहा है यह मुझे क्यों परेशान कर रही है अर्मेज से कहती वो फूट फूट कर रो दी तो उसके भी आंसों में रवानी आई कुछ नहीं होगा आप भी यह बिल्कुल ठीक हो जाएगी आपको पता है ना कितनी शरारती है बस हमें तंग कर रही है इससे पहले के मॉमल उसकी बात का जवाब देती लाउंच का दर्वाजा यक्तम जटके से खुला और बासिम दोर तावा उन तक पहुंचा बासिम को देख मॉमल की सांसे सीने में अटक गए वो से मुखाटिब किये बगए उसकी गोद में पढ़ी मनाहिल को अपने बाजों में बढ़ता बाहर की तरफ भागा तो मॉमल भी होश में आई और बासिम के गाड़ी से पहले तक वो फरंट डूर खोलकर अंदर बैट गए बासिम मनाहिल को उसकी गोद में डालता खोड ड्राइविंग सीट की तरफ बढ़ा पूरे रास्ते बासिमे एक लफ ना बोला था मॉमल रोती भी बार बार मनाहिल को आवाजें दे रही थी पर वो बेसुत पड़ी थी हास्पिटल पहुंचते ही मनाहिल को इमर्जनसी वार्ड में ले जाया गया मॉमल की टंगों ने मजीद उसका बोज उठाने से इंकार किया तो वो सामने मौजूद पैंच पर बैटती चेहरा हाथों में गिरा जारो कतार रोने लगी वो बासिम की हद से बढ़ती खामोशी पर अंदर ही अंदर लरज उठी थी जानती थी मनाहिल को लेकर वो कितना हसास था वो सख खौफ जदा थी कि बासिम अब उसे मौफ नहीं करेगा बेचैनी से यहां से वहां चक्कर काटते बासिम की नजर बेतरा रोती मौमल फर गई तो वो धीरे से चलता उसके पास आया और साथ बैट गया मौमल उसने मौमल के कंदे के गित बाजू फैला कर उसे पुकारा तो वो मुड़ी और उसके सीने से लगी वो बेचैन होता उसका सिस्कियां भरता वजूद देख रहा था बासिम प्लीज मुझे मुझे मौफ कर दें मैंने कुछ नहीं किया मैं तो उसे खाना खिलाने वाली थी पर वो खुद भाग दी उपर नीचे जा रही थी पता नहीं कैसे गिर गई मैं तो उसे मना भी कर रही थी बासिम पर वो गिर गई मुझे मेरी बच्ची ला दे बासिम उसे ठीक कर दे उसको बिलक बिलक कर रोते दे बासिम की आँखों के किनारे भी सुर्ख हुए थे मुमल मिरी जान कुछ भी नहीं हुआ उसे थोड़ी सी चोट लगी है बस डॉक्टर ट्रीटमेंट कर रही है ना देखना थोड़ी दिर में बिलकुल ठीक हो जाएगी और तुम्हारी इसमें क्या गलती बच्ची है खेलते खेलते गिर गई इसमें किसी का कसूर नहीं तुम चुपो जाओ तुम्हें रोते हुए नहीं देख पाता मैं फिर क्यूं मेरे सबर का इमतहान लेने पर तुली हो उसकी आवाज में बेबसी घुली तो मॉमल खुद पर काबू पाने लगी वो अब भी सूंसूं कर रही थी बासिम वो ठीक तो हो जाएगी ना उसकी खुफ सदा आवास पर वो जुक कर उसके बालों पर लब रग गया बिल्कुल ठीक हो जाएगी परेशान मत हो वो नर्मी से कहता उसके गिर्द हिसार तंक कर गया उन्हें बैठे एक घंटा गुजर चुका था तब डॉक्टर कमरे से बाहर आया बासिम और मॉमल तेजी से डॉक्टर की तरफ लब के डॉक्टर कैसी है हमारी बेटी अब बासिम बेचैनी से पूछने लगा मिस्टर बासिम आपकी बेटी बिल्कुल ठीक है सर भटने की वज़ा से खुन ज्यादा बह रहा था जिसकी वज़ा से नकाहत और खौफ से वो बेहोश हो चुकी है स्टिचिज लगा दिया है और ड्रेसिंग भी कर दी गई है थोड़ी देर तक होश में आ जाएंगी फिर आप घर ले जा सकते हैं उन्हें रिलाक्स रहें परेशानी की कोई बात नहीं डॉक्टर फिशवराना अंदाज में कहता वहां से चल दिया तो उसकी बात सुनते दोनों ने सकून का सांस लिया मॉमल गहरा सांस भरती बाजिम के बाजू के गिर्द हाथ बनती सर टिका गई बाजू पर मैं बहुत डर गई थी उसकी बात पर बासिम दूसे हाथ से उसका सर सहलाने लगा मैं जानता हूँ मैं भी बहुत डर गया था पर अल्लह का शुकर है कि सब ठीक है थोड़ी देर बाद मनाहिल को डिस्चार्ज कर दिया गया तो वो से लेकर घर वापस चल दिये वो दोनों उस वक कदम से कदम मिलाते साहिल के किनारे चल रहे थे जानते हैं महबबत क्या है दुरिया के सवाल पर जैन गर्देजी गर्दन मोर कर उसकी जानिब देखने लगा वो जो सामने देखती चलती जा रही थी आंखों की विरानी अब भी अपनी जगा काईम थी आप बता दें जवाब देने की बजाए वो उससे पूछने लगा महबबत चार हरूफ का सांचा है मीम हे बे ते जानते हैं महबबत के मीम का मतलब क्या है मिल जाए तो मोजज़ा ना मिले तो मौत और मौत सिर्फ जिस्म से रूख के परवास कर जाने कोई नहीं कहा जाता जानते हैं महबबत के हे का क्या मतलब है मिल जाए तो हकूमत ना मिले तो हसरत और हसरते पूरा इंसान निगल जाती है फिर जानते हैं महबबत के बे का क्या मतलब है मिल जाए तो बहादूरी ना मिले तो भला और महबद से बड़ी बला भी कोई हुई है आज तक भला और जानते हैं महबद के तinasht का क्या मतलब है मिल जाए तो तफट ताज ना मिले तो तनहाए और तनहाई से ज्यादा जान लेवा भी आज तक कुछ हुआ है भला जैन साकित सा उसके लबों से अदाओते जुम्ले सुन रहा था क्या तारीफ बयान की थी उसने महबत की उसका हर्फ हर्फ सच था जैन गर्देजी भी तो उसी महबत की राह का मसाफिर था फिर कैसे नमतफिक होता उसकी एक एक बात से वो रुका जबके वो चलती रही थोड़ी आगे जाकर उसे महसूस हुआ कि वो अकेली ही चल रही है तो रुक कर पीछे देखने लगी उसने रुक मोड कर देखा तो पीछे वो पेंट की जेवों में हाट डाली खड़ा था क्या हुआ रुक क्यों गए वो अब रूच का कर इशारे से पूछने लगी तो वो उदासी से मुस्कुराता नफी में सर हिला गया और फिर से अपने कदम बढ़ाता उसकी तरह आया डूपता सूरज हर रोस की तरह आज पी उन दो भटके हुए मुसाफरों को देखकर उदासी से मुस्कुरा दिया नूरिया डरते डरते उस घर में दाखिल हुई जिसका पता हाशिर ने उसे भेजा था अपने भारी वजूद के गिर्द मजबूती से चादर पहलाती वो इत्याती कदम उठाती आगे बढ़ती जा रही थी वो घर बाहर से जितना वीरान था अंदर से उससे बिज्यादा खौफनाक देख रहा था यहां तक तो आ गई थी पर अब दिल खौफ से बुरी तरह धड़क रहा था कोई है खाली माकान में उसकी आवाज गुंजी तो नूरिया को अपनी आवाज से खौफ महसूस हुआ हाशिर अपके उसकी पुकार पर वो एक कमरे से निकलता उसके सामने आख खड़ा आईए आईए मिस्सिस राजा वेलकम उसकी सरदावास पर नूरिया बेसाकता एक कदम पीछे ले गए तो उसकी पुष्ट लाउंच के बंद दर्वाजे से टकरा गए उसका रंग सुफ़ाद पड़ा क्योंके अभी ये दर्वाजा खुला था पर हाशिर के सामने आते ही बंद हो चुका था पीछे से क्या हुआ डर क्यों रही हो हाँ उससे पूछता हाशिर उसकी तरफ कदम बढ़ाता जा रहा था जबके नूरिया खौफ के बाईस अपनी चादर दोनों मुठियों में भीच गए हाशिर ने एक तफसीली नजर उसके सरापे बढ़ डाली उसकी नजरे नूरिया के अपने जिसम के आरपार महसूस होती उसको महसूस हुए वो एक दम तैश में आता आगे बढ़ा और नूरिया को बालों से दबोच किया अख छोड़ो मुझे जंगली इनसान वो चीखती उपने बाल उसकी गरिफ से आजाद करवाने के जतन करने लगी पर वो उसके चीखने चिलाने की परवा किये बगए उसे बालों से दबोचे अपने साथ खीशता एक कमरे में लाया वो एक जटके से उसे जमीन पर फेंक गया नूरिया ने बहुत मुश्किल से अपने हाथ जमीन पर जमाते खुद को बैलन्स किया था अपने बच्चे को खोने के डर से उसका दिल बेतरहा से धड़क रहा था तुझे क्या लगा था स सही मौका दे ही दिया मुझे वो फूंका रहा था जबके नूरिया सुनोती उसे देख रही थी उसे लगा सामने खड़ा ये इनसान हाशिर हो ही नहीं सकता अगर ये हाशिर था तो इस हाशिर को वो जानती ही ना थी नूरिया को बहुत जल्द यह हैसास हो गया कि वो बुर होती हुए अपने बाल उसकी गरिप से छुड़वाने लगी तो वो एक जटके से उसे छोड़ कर उट खड़ावा हाशिरा पैसा क्यों कर रहे हैं हाँ मैं जनती हूँ कि आपकी खौाहिश की वजह से मैं आरजी शादी के लिए मान गई थी पर मैं उस पर काईम नहीं रह सकी मेरे पास भी दिल है मेरी भी इज़त नफस है मैं कोई खिलोना नहीं जिसे जब चाहा किसी और की जोली में डाल दिया और जब चाहा वापस ले लिया मैं एक जीती जाकती लड़की हूँ जिसके जजबात और ऐसा साथ हैं मैंने पापा से जित करके आप से शादी की हाशि पिर आपका हर सुक दुख में साथ दिया आपको हर सुक देने की कोशिश की आपकी ऑलाद की रोज पर रोज बढ़ती खाहिश मुझे सूली पर अटकाई रखती थी फिर जब आपको पता चला कि आप बाप नहीं बन सकते तो आप मुझे किसी और मर्द के पास जाने के लि बीवी किसी और की जोली में डाल दी इजददार मर्द तो ऐसा सोचते हुए भी हजार दफ़ा मरता है पर आप तो पूरे बेगा है इससे पहले के वो अपनी बात पूरी करती हाशिर ने उसके चेहरे पर एक जोरदार थपड रसीत किया थपड की शिदत इतनी ज़्यादा थी कि नूरिया को अपना जबरा टूपता महसूस हुआ उसके मूँ में खून का जाइका गुलने लगा मुझे गाली देगी हाशिर को देख अप करता क्या हूं तेरे साथ वो घजजओ घजब से कहता उसे बाजू से खींचते वे कमरे के वस्त में पड़ी कुरसी के करीब ले गया और उसे बांद दिया कुरसी पर चल अब शुरू करागे की कहानी उसके कहने पर नूरिया खौफ के मारे लबजी गई बोल वो चीख कर कहता नूरिया को थराने पर मजबूर कर गया मेरी जब राजा से शादी हुई मैंने तब ही सोच लिया था कि अब किसी सूरत राजा से तलाक नहीं लूँगी मैं मैं कोई खिलोना नहीं एक सांस लेता वजूद हूँ मैं जिसके सीने में दिल धड़कता है जिसके पास इज़त नफ्स है और फिर राजा की महबत और इज़त भरे रवये ने मुझे अपने फैसले पर और ज्यादा साबित कदम कर दिय राजा ने मुझे एक नए मर्द के रूप से आशना करवाया इतनी इज़त इतनी महबत दी जिसका मैं तसवर बिना कर सकती थी राजा ने वाज़े अलफास में मुझे बता दिया कि वो कभी मुझे नहीं चोड़ेगा मैं भी कहां चोड़ना चाहती थी उसको हम दोनों की जिन्दगी बहुत पुर सकून हो गई थी हाशिर पर आप ने आज धोके से मुझे यहां बुला कर यह साबित कर दिया कि आप कभी भी राजा की बराबरी नहीं कर सकते बात खत्म करते हैं नूरिया हाशिर से दूसा थपड भी खा चुकी थी वो बे आवाज रोने लगी त सबसे एक बात तो अच्छी तरह साबित हो गई कि धोका देने वाले को भी बदले में धोका ही मिलता है जानती हो कैसे उसके पूछने पर वो चेहरा मोर कर दूसरी जानिब देखने लगी अहां इतना गरूर कोई नहीं अभी यह गरूर मिटी में मिलने वाला है वो कहता उस मैं बताता हूँ कौन है मुर्तसम यजदान हसन ये देखो ये है मुर्तसम यजदान हसन वो मुबाइल की स्क्रीन नूरिया के सामने कर गया तो वो सामने देखती आंखे पहला गए क्या बकवास है ये कोई मुर्तसम कैसे हो सकता है ये तो मेरे राजा है वो उसकी अकल पर चिलाई बेचारी नूरिया किस कदर भोली हो ना तुम जानता तो शुरू से ही था पर अब तो यकीन हो गया है दस माँ हो चुके हैं तुम्हें राजा के साथ रहते और अब तक तुम उसकी असलियत ही ना जान सकी बहुत अफसोस हुआ चलो खर मैं बताता हूं तुम्हें के नाम से हैं राजा का गेट अप उसने अपने एक मिशन के लिए लिया जानती हो कौन सा मिशन वो नूरिया की बेयकीन आंखों में देखता सवाल करने लगा पर वो इस हालत में ही कहा थी कि उसके सवाल का जवाब दे पाती मेरे गैंग को पकड़ने के लिए वो गारती आवाज पर सब छोड़ चाड़ कर तेजी से कमरे की तरफ गई क्या हुआ है क्यों इस तरह से चीख रहे हैं आप इतनी तेज आवाज से के मेरी बच्ची अभी उट जाती वो से सुनाती कसमा साती हुई मनाहिल को थपकने लगी जो चंद सेकिंड में ही दुबारा नीन की वादियों में चली गई जी फरमाईए आप किस खुशी में सुभा सुभा मेरे नाम का रागल आप रहे हैं आप मनाहिल को सुलाने के बाद वो बासिम की तरफ आई जो ड्रसिंग टेबल के साथ टेक लगा कर खड़ा उसकी तरफ ही देख रहा था जबके दोनों जाहिर करती उसके करीब चली आई कोई काम था आपको मैं आपके लिए नाश्टा उसका जुमला पूरा होने से पहले ही बासिम उसकी कमर में हाट डाल कर उसे अपने करीब खींच गया तो मूमल के मूं से चीफ निकलते निकलते रही क्या कर रहे हैं आप मूमल उसके मजब आँखों पर फूंक मार कर वो मूस्कुराया तो मूमल पलकें जबकने लगी बीवी से महबत करना इबादत ही तो है वो अपनी बात के जवाब में उसके चेहरे पर फैले खूबसूरत रंगों को मभूत होकर देखने लगा रूह मन उसकी महबत से लबरेज आवाज मूमल क जिसम में फरीरी दोरा गए उसके लफसों की चाशनी मूमल की रूह महकाने लगी पलकें लरस कर सजदा रेज हुई थी जजी जानती हो तुम मेरे लिए क्या हो उसकी गंबीर आवास में किये गए इस तफसार पर वो सर नफी में ही ला गए करारे मन हो तुम चाहते दिल हो हो तुम उजला सवेरा हो तुम महकीरात हो तुम सबसूरुतों का पयाम हो तुम मुझ में मैं हूँ ही कहां मुझ में पूर पूर हो तुम उसके अलफाओ मॉमल की रूखे उधरे और जले जखमों पर फौर बन कर बरस रही थे उसे यूं मحسوس हो रहा था जैसे बासिम ने उसकी मुहबत की हगदार रही हो बासिम मॉमल की पुकार पर बासिम ने सर जुका कर उसकी आंखों में जहांका बोलो वो चेहरा जुकाते उसके कान में सर गोशी करने लगा तो मॉमल लर्रज उटी आप अफिस के लिए लेट हो रहे हैं मेरा बनाया गया नाश्टा अब तक थंडा भी हो चुका होगा वो उसकी शेट के बटनों पर उंगली फिरती बोली तो बासिमा फ्रीदी के जजबात पर औस पढ़ गई यार वो बद मज़ा होता बोला तो वो खिल खिला उटी बहुत मज़ा आ रहा है ना मेरी हालत पर अभी बताता हूँ वो चिड़ कर कहता शरारत से उसे पकरने के लिए आगे बढ़ा तो उसके इरादे समझती मुमर उसे जुबान चिड़ा कर कमरे से बाहर भाग गए जबके वो सिर्फ उसकी फूरती देखता रह गया फिर सर जटक कर भरपूर मुस्कुराता अपना रुख शीशे की तरफ मूर कर बाल बनाने लगा हस्पेंट ये वाला सवाल समझा दे अर्मिश सामने बैठे अर्सम से बोली जो मुबाइल में गुम था उसकी आवाज पर उसने चौंक कर सर उठाया फिर उसकी बात पर ध्यान देता बैट छोड़कर सीधा आओ बैठा और फिर मुबाइल साइट पर रखा लाइं दिखाएं कौन सा सवाल गुजरे साथ महीनों में अर्सम अर्मिश को पढ़ा रहा था जब मैचिस में बिजी होता तब ये जिमादारी मूमल के सर आ जाती अर्सम ने बहुत वक्त में जान लिया था कि अर्मिश एक जहीन लड़की थी बहुत जल्दी चीज़ें पिक कर लेती थी अभी भी वो अलजबरा के सवाल हल करने बैठी थी जब उसे एक सवाल मुश्किल नजर आया जब उसे एक सवाल में मुश्किल हुई तो वो उसी सवाल में अब बासिम से हल्प मांग रही थी ये वाला, वो उंगली से सवाल की जानिब इशारा करते बोली तो अरसम ने, उसके हाथ से पैन और रिजिस्टर पकर कर सवाल समझा दिया, उसे सवाल समझा कर वो फिर से मॉबाईल में गुम हुआ, अभी दस मिनट गुज़े थे जब उसकी मीठी सी आवाज फिर कानों में तकराई, हस्बेंड दुबारा समझा दें प्लीज, उसकी पुकार पर फिर से सर हिलाता, वो उसे समझाने लगा, उसे सवाल समझा कर वो फिर से मॉबाईल पर गेम केलने लगा, हस्बेंड एक दफ़ा फिर प्लीज, बस तीसरी दफ़ा पुकारा गया, हस्बेंड प्लीज लास्ट टाइम अपके आवाज में शदीद बेबसी थी अपके आवाज में थोड़ी नमी भी घुल गई थी पर वो पहली दफ़ा जैसे ही फर्मा बर्दारी के साथ सर हिलाता पहली तवज्जो के साथ समझाता फिर गेम खिलने लगा कुछ देर बाद उसे हलकी हलकी सिस्किय को गीला कर रही थे बालों की लटें भीकर गालों से चिपकी हुई थी और नाक लाल हो रही थी जिसम होले होले कांप भी रहा था वो मॉबाइल बैट पर फेंचता तेजी से उसके नजदीक आता कंदों से उसे थाम गया क्या हुआ हुआ यार रो क्यूं रही है कहीं पर सर रखती बच्चों की तरह रोने लगी उसे यू रोते देख वो मजीद परेशान हुआ अब की बार कुछ भी पूछे बगयर उसके गिर्द एक हाथ बानता दूसरे हाथ से उसका सर थप थपाने लगा काफी मिनट रो लेने के बाद जब उसका रोना मद्धम हुआ सिस् करदार एक भी आंसू इन हसी नांकों से अब बाहत हो वो अर्मिश को प्यार भरी डांट पिलाता उसके रोने की वज़ा दर्याफ करने लगा उसके सवाल पर वो शर्मिंदा सी सर जुकाती निचला हूंट दांतों तले दबा गई अर्सम ने उसे इशारे से मना किया दाए ये शाब बास अर्सम अर्मिश का हाथ अपने दोनों हाथों में लेता हुआ नर्मिश से पूछने लगा तो वो शर्मिंदा शर्मिंदा सी सर उठाकर उसका चीरा देखती खुद में बोलने की हिम्मत पैदा करने लगी वो एक्चली वो वो अटक कर बोलने लगी तो अर्स अर्सम हैरत से उसका मूँ देखने लगा आप एक सवाल समझना आने पर इतना रो रही हैं सिरियसली अर्सम की आवाज और चेहरे से जहलकती बेयकीनी देख वो मजीद शर्मिंदा सौरी अर्सम आफरीदी कहां उसके शर्मिंदा होते हुए देख सकता था वो अर्मिश की ठो लेकिन हम चार दफा समझ चुके हैं आप से वो होंट लटकाती बोली तो अर्सम उसको मासूम मगर जान लेवा अदा पर दिल के हाथों मजबूर हो गया आप मुझसे चार दफा क्या चार हजार दफा भी एक ही सवाल कर सकती हैं अर्सम आफरीदी का भी इतना जिगरा नही उठाए उसकी हर बात पर लब बैक कही वो अपने खुबसूरत अलफाज अर्मिश के कानों में उतारता उसे पुरसकून कर गया अच्छा छोड़ें ऐसा करें अभी इसको छोड़ दें कुछ दिर दमाग को पुरसकून होने दें फिर दुबारा समझें वो उसकी गोद में पड़ा रजिस्टर और पैनिक तरफ रखता बैट से टेक लगा कर बैठा